किसानों को खेतों में बिजाई के लिए छोटा ट्रेक्टर नंदी काम आएगा और धलान वाले खेतों में भी ट्रेक्टर बखूबी से काम करेगा हमिरपुर के राजेश कुमार निवासी जन्यारा ने करीब चार साल की मेहनत करके आज वह काम आई है और आज एक इतना छोटा ट्रेक्टर त्यार किया है जो कि कैरोसीन से लेकर पैट्रोल दोनों से काम करेगा मैट्रिक पास राजेश ने कड़ी मेहनत और लगन के दमपर सस्ता पावर टेलर त्यार किया है इतना ही नहीं छोटे से ट्रैक्टर नंदी का वजन भी ज्यादा नहीं है और कम बजट में यह ट्रैक्टर अब बजार में उपलब्ध है जैसे मैं फिल्ड में जाता था लोगों बेखरों में तो उनकी समस्यां क्या है उसको देख कर उसके बारे मैं लोग अपनी परिसानिया बताते थे मजे और ट्रैक्टर का आइडिया ऐसे आया कि मैं जैसे उपर बाले र Kritter जादा है उन रिलाकों में तो वहां ट्रैक्टर नहीं पहुंच सकते थे लोग मतलग खेत फो जैसे अपने हाथ से या किसी भी मतलग से भूते थे तो अप्र मेरे दिमाग में ट्रेक्टर का आइडिया आया कि कोई ऐसी डिवाइस छोटी सी बनाई जाए जिससे इन लोगों के समस्या का समदान हो जाए तो मैंने बहुत मैनत करके जी चोटी सी डिवाइस बणाई है और इसको चेक करके और इसके पूरे टेस्ट करके अब मैं बाजार में उतार दिया करें चोटे ट्रेक्टर नंदी को बजार में लॉंच करने के समय मैनेजर पृतिश चुहान एक्स्टेंशन ऑफिसर इंडस्ट्री प्रवेश कुमार भी मौजुद रहे बनाएगे छोटे ट्रेक्टर को आइडिया को भीजा जाएगा और प्रैक्टिकल शेप में त्यार किया जाएगा मुख्या मंत्री स्टार्टप योजना हिमाचल सरकार ने स्टार्ट की है उसमें कुछ ऐसा आइडिया जैसे किसी बच्चे को या किसी को भी कोई भी आइडिया आता है लेकिन उसका एक प्रैक्टिकल जब प्रोटोटाइप उसको च्यार करने में वो सक्षम नहीं हो पाता हैं और वहाँ पे वहाँ की जो प्रोफेसर्स हैं बच्चे है वोस आइडिया को एक प्रैक्टिकल शेब देने में उस जो अप्लिकेंट है उसकी मदद करते हैं और फिर जब वो आइडिया एक प्रोटोटाइप में त्यार हो जाता है और उसको इन्होंने मार्केट में प्रवेश कुमार का कहना है कि छोटा ट्रेक्टर नंदी किसी भी खेत में जा सकता है और खेतों की बिजाई कर सकता है उनने यहों भी बताया कि छोटा ट्रेक्टर 50,000 और 33,000 रुपए में उपलब्ध है उनका कहना है कि मुख्यमंत्री स्वाव लंबन योजना के तहट केस को डाला गया है ताकि सर्टिफाइड होने के बाद किसी कंपनी के साथ MOU साइन करने का मौका मिने इसको किसी भी खेट में यह जा सकते हैं और उसको प्लोइंग कर सकते हैं एक हिसास जो भी फसल की स्वोईंग है वो भी मतलब इससे हो सकती है और यह इन्होंने कि भायती उस पे रखा हुआ है और क्योंकि ट्रेक्टर वो पॉस्टी होता है और उसके जो मैंटनेंस इसको आप कहीं भी ले जा सकते हैं और अपना जो भी काम है वो कर सकते हैं एक हल का एक मेकैनिकल जो प्रतिरूप है इसको किसान कैसे ले सकते हैं कोई सबसीटी भी होगी बागत अब से कैसे अब लेब होगा है आभी तो सर जैसे मैनेजर सर ने इनका केस मुख्यमंतरी कर सकते हैं तो यह मतलब अपनी तरह का एक प्रजेक्ट है मैं इनको धन्यवाद देतना चाहता हूं जादा मोडिकेशन लाना चाहते हैं तो उसको स्टार्ट अप के भूब भी लिए जाए लाइव टाइम्स टीवी के लिए हमेर पर से एसिंग की रिपोर्ट लाइव टाइम्स टीवी के फेस्बुक पेज को लाइक करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब का नम मत भूलिएगा